साफ जाहिर होता है कि ममता बनर्जी का Alapan Bandhopadhyay के साथ कोई खास एक इंटरेक्शन है जो इसलिए उसको छोड़ना नहीं चाहती, वो उसको इधर एज ए चीफ सेक्रेटरी और एज ए एडवाइज़र अपने साथ रखना चाहती है, because there might be some एक इंटरनल जो है आपस का जो उनका म्यूचुअल कोई अंडरस्टैंडिंग है, दो इंटरेस्ट है जो एक दूसरे का सर्व कर रहे हैं, which is a very very serious matter in this government services. यहाँ पर ये क्लियर कट ऑफेंस था कि he did not obey the orders of the parent department, तो action is definitely action lies against him. उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनके ऊपर एक शो कॉज नोटिस भी इशू कर दिया है।
नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। तो जिस तरीके से बंगाल वर्सेस केंद्र की लड़ाई अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग मोड पर आ चुकी है, क्योंकि जिस तरीके से अपने मुख्य सचिव को ममता बनर्जी बचाने की कोशिश कर रही थी और उन्हें अब उन्होंने अपना मुख्य सलाहकार बना लिया था, लेकिन आपको बताते चले कि इसी बीच अब मुख्य सलाहकार जो हैं Alapan Bandhopadhyay के खिलाफ केंद्र सरकार की ओर से बड़ी कार्रवाई कर दी गई है और उनके खिलाफ चार्जशीट भी दायर की जा चुकी है। और इसी को लेकर हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील एडवोकेट विंदलेश जी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। इनसे हम सीधे बातचीत करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे जो कानूनी दांव पे जो चल रहा है बंगाल वर्सेस केंद्र के बीच में, अब ये आगे क्या मोड़ लेता है और क्या कुछ अब अगला स्टेप यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो सर, जिस तरीके से अब जो बंगाल वर्सेस केंद्र की जो लड़ाई थी वो बहुत ज़्यादा दिलचस्प मोड़ ले चुकी, क्योंकि अब जिस मुख्य सचिव को ममता बनर्जी बचाने की कोशिश कर रही थी सर, केंद्र की ओर से अब शिकंजा कस चुका है। तो सर, अब आपको क्या लगता है, क्योंकि आप वरिष्ठ वकील हैं, तो आपका कानूनी दांव-पेच क्या कहता है कि अब क्या मोड़ इस पूरे मामले को लेकर आने वाला है? सर,
सर्विसेज दो किस्म की होती हैं, एक तो प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज होती हैं जिसको स्टेट ऑर्गेनाइज करता है, रिक्रूटमेंट स्टेट करता है, एडमिनिस्ट्रेशन स्टेट करता है, that's totally under the state. एक होती है सेंट्रल सर्विसेज जिसे कहते हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के नीचे होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट इसका पेरेंट डिपार्टमेंट होता है और सारा एडमिनिस्ट्रेटिव जो भी मैटर्स होते हैं रिगार्डिंग द ऑफिसर्स, जो उनके एस्टेब्लिशमेंट मैटर्स होते हैं, ट्रांसफर पोस्टिंग के मैटर्स होते हैं, मेंटेन ऑफ सर्विस रिकॉर्ड के मैटर होते हैं, grant of leave etcetera etcetera etcetera, जो भी मैटर्स होते हैं that is dealt by the government of India, that's the ministry of home. But being a union of the states, जो हमारा देश है वो एक यूनियन है। यूनियन का मतलब गठजोड़, किनका? स्टेट्स का। तो इसीलिए स्टेट्स को भी एक अपॉर्चुनिटी है कि तुम अपनी सर्विस भी रखिए, कुछ सर्विस हमारी भी रहेंगी, जिसको जो कहते हैं हम आईएएस कहते हैं, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट इन ऑफिसर्स को on deputation to different states को देती है। बट उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव है, एस्टेब्लिशमेंट मैटर्स है, उनका जितना ट्रांसफ़र पोस्टिंग का है, लीव ग्रांट का है, all miscellaneous matters, they are dealt by the central government. The only thing that uh, they are under the state for providing them these services. इस केस में क्या हुआ, ये जो Alapan Bandhopadhyay जी हैं, he is from the IAS cadre. That means he is under the central government of India but has been deputed to the government of West Bengal, right? But जो इंसिडेंट west bengal government में हो रहे थे for the last one year, because he is the chief secretary of the West Bengal government for the last one year, they were totally undemocratic situations were being created in that West Bengal state. Elections के दौरान, before elections, during elections and after post elections, इतनी ज़्यादा वहाँ पर रॉट्स हुए हैं, इतनी ज़्यादा आपको कैजुअलिटीज़ हुई हैं, इतनी ज़्यादा वहाँ पर एक अनरेस्ट हुआ है पब्लिक के अंदर, that was mostly state sponsored. Otherwise, the police of the West Bengal is a very efficient police. They could have taken immediate step and control the situation. But here, the West Bengal police was a spectator only. They did not take any action against the rioters. And that rioter also belonged to a particular community. And the rage was against another public, particular community, whether he belonged to the Congress or he belonged to the Communist Party, belonged to any party, or the descendants of the TMC also. And that particular community persons, those who are also the part of the TMC, यानी कि जो एक माइनॉरिटी के जो लोग थे, जो TMC के बड़े सपोर्टर्स थे, उन्होंने दूसरी कम्युनिटी को, जो मेजोरिटी कम्युनिटी है हिंदूज की, चाहे वो Congress को बिलोंग करते हों, चाहे वो कम्युनिस्ट को बिलोंग करते हों, चाहे वो टीएमसी को बिलोंग करते हैं, जो डिसेंडेंट हुए हैं, जो टीएमसी छोड़ के BJP में आए, उनके खिलाफ उन्होंने एक जिहाद छेड़ दिया और इतना बुरा हाल किया, इतना बुरा हाल किया, लोगों के मकान तोड़ दिए, जला दिए, उनकी बहन बेटियों के साथ में रेप किया। और इस चीज़ का कॉग्निजेंस जो है ना, Delhi जो आपकी west bengal गवर्नमेंट थी या west bengal की पुलिस थी या उसके होम सेक्रेटरी थे, उनके चीफ सेक्रेटरी थे, किसी ने नहीं लिया है। और सारे ये कहना कि छोटी मोटी चुटपुट घटना है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हर बार इलेक्शंस के अंदर it is a character of the West Bengal कि ऐसी घटनाएँ होती रहती हैं। और जब आपके गवर्नर साहब जो थे उन्होंने भी इसके बारे में बड़ा, अ, स्ट्रिक्ट अप्रोच लिया, उन्होंने चिट्ठियां तक लिखी और, अ, ममता बनर्जी को कहा जी सिचुएशन बहुत ज़्यादा एडवर्स है, you have to take some steps. But no steps were taken either by the chief minister at his, her own level or the state government at the level of the home secretary or the chief secretary, because all the secretaries, they are under the chief secretary. If the home secretary doesn't work properly, it's the duty of the chief secretary to take note of it and direct the home minister to home secretary to take the proper action. तो इसके अंदर जो ओवरऑल जिम्मेदारी बनती है for the riots which happened in the West Bengal during the recent election, that is of the chief secretary and the Mamata Banerjee.
और बल्कि मैं तो News में ये भी पढ़ रहा था, जो सुनने को आ रहा था, जो Alapan Bandhopadhyay जी हैं, he was not acting as per the norms, as per the law of the land, as per the constitution of the India, as per his allegiance to the constitution of India, as per his commitment made at the time of joining the services, but he was acting as a PA of the Mamata. और जो ममता जी कहते थे वो वो करता था, चाहे वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल रहा हो, चाहे उसके अंदर कितनी भी जो है ना एक इलीगलिटी रही हो, चाहे वो अन अनकॉन्स्टिट्यूशनल रहा हो, इलीगलिटी हो, या किसी किस्म से वो that was not a, a public favouring action. तो ये सब चीज़ देखते हुए, और दूसरी बात जो रिसेंट डेवलपमेंट हुई है, जब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ मीटिंग में गए थे, the chief minister Mamata Banerjee along with this Alapan Bandyopadhyay ji kept not only him but the opposition leader also, the governor of the West Bengal also, and some two, three other high dignitaries also waiting for more than 30 minutes. When they were very much in the same place, they could have reached within 5 minutes or within 10 minutes, or they should have been there prior to coming of the Prime Minister and other dignitaries. जो as per the protocol होता है, जब भी कहीं मीटिंग होती है इस टाइप की, सीएम जाते हैं स्टेट्स के अंदर, तो जो वहाँ के सीएम होते हैं वो पीएम को रिसीव करने जाते हैं, उसके बाद में वो मीटिंग अटेंड करते हैं, उनके साथ में चीफ सेक्रेटरी भी होता है। पर इतनी बड़ी जो ग्लेरिंग उन्होंने मिस्टेक की है, that was not a, a bonafide mistake, that mistake was intentional mistake, a criminal act according to me. और उस क्रिमिनल एक्ट के कारण जो है ना, अगर इसी तरह से हमारा आई है जो कि बहुत ज़्यादा एक सुपीरियर बाबू के नाम से मशहूर है और सारा के बैकबोन ऑफ द कंट्री है, अगर वो इस तरह इलीगलिटीज़ करना शुरू करे, एक क्रिमिनल इंटेंशन से, उनका मेंशरिया जो क्राइम हो, और उस तरह से वो एक देश के प्राइम मिनिस्टर की बेइज्जती करना चाहें, उनसे डायरेक्ट इन कॉन्फ्लिक्ट बनना चाहें, और एक particular being a chief secretary he has got no allegiance to any political party. उसकी एलिगेंस सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India से होती है। यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India को छोड़ के वो एक पॉलिटिकल पार्टी से एलिगेंस ले रहे थे, और उसके कारण क्या हुआ, वो और वो दोनों मिलकर के उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को वेट करने को कहा।
सर, क्योंकि जिस तरीके से आप वरिष्ठ वकील हैं, तो सर आपसे एक कानूनी दांव-पेच में ये जानना चाहूँगी, जिस तरीके से हमको सबको पता है कि जो Alapan Bandhopadhyay हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और वो मुख्यमंत्री के मुख्य सलाहकार बन गए, लेकिन सर क्या कोई कायदा कहता है, क्योंकि जिस तरीके से उनका तीन महीने का एक्सटेंशन हो गया था और अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, तो सर क्या कोई ऐसा कानून है कि जिस तरीके से हालाँकि चार्जशीट उन पर दायर हो चुकी है, क्या उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई अब की जा सकती है? क्या लगता है कि आपको अब इस आ, मामले में क्या कुछ आगे केंद्र सरकार की ओर से बड़ी कार्रवाई अल्पन को लेकर हो सकती है?
देखिए, a person till he retires Up to 5 PM of the last date of the retirement. शायद इनकी डेट ऑफ बर्थ 17 मई 1961 है, उसके हिसाब से ये जो है ना 16 मई को या 17 मई 2021 को रिटायर हो जाने चाहिए थे, परंतु एक नोटिफिकेशन सरकार का आ रहा है कि he will be retiring on the last day of the month of retirement. That means he was suppose to retire on at 5 PM of thirty first of May 2021. Before retirement, he was given extension on the request of the CM of the West Bengal for 3 months, though she asked for the 6 month extension. Extension दी गई थी 28 तारीख को। उसके बाद में immediately when the central government ने सब चीज़ें देखी, हालात देखे, उसको स्टडी किया, उन्होंने कहा ठीक है जी, you come back to centre, we are sending another mister H K, जो हैं एच के द्विवेदी जी। तो उस समय क्या हुआ, ममता बनर्जी ने बड़ा स्मार्ट गेम प्ले किया कि उन्होंने उसको एज ए, ए अपना एडवाइज़र अपॉइंट कर दिया और उसको कहा जी हम रिलीव नहीं कर सकते और आप इसको मत बुलाइएगा। बट I am surprising, हमारे संविधान के अंदर, हमारी सर्विसेज के अंदर नो पर्सन इज इंडिस्पेंसेबल। कोई भी आदमी ऐसा नहीं कि उसके बिना काम नहीं हो सकता। एवरीबडी इज डिस्पेंसिबल। अगर मान लो मैं चीफ सेक्रेटरी हूँ, मैं आज रिटायर हो जाऊँ तो there is somebody else who can take the work and maybe मुझसे बढ़िया काम वो कर सके। तो जो प्ली ममता बनर्जी लिए कि साहब वो इंडिस्पेंसिबल है, is looking after very important work, that means there is no other officer with the centre, with the West Bengal government जो उसके हिसाब से उस तरीके से काम ना करता हो। It is something a totally fallacy और ये झूठ बोला जा रहा है। तो इसका मतलब साफ जाहिर होता है कि ममता बनर्जी का Alapan Bandhopadhyay के साथ कोई खास एक इंटरेक्शन है जो इसलिए उसको छोड़ना नहीं चाहती, वो उसको इधर एज ए चीफ सेक्रेटरी और एज ए एडवाइज़र अपने साथ रखना चाहती है, because there might be some एक इंटरनल जो है आपस का जो उनका म्यूचुअल कोई अंडरस्टैंडिंग है, दो इंटरेस्ट है जो एक दूसरे का सर्व कर रहे हैं, which is a very very serious matter in this government services. तो ऐसे लिए अगर आदमी को मान लीजिए मैं 31 मई को रिटायर हो रहा हूँ आज, और 5 बजे तक अगर मुझे कोई भी संदेशा आता है फ्रॉम माय पेरेंट डिपार्टमेंट जो कि आईएएस के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, it's my duty to obey. उनको एक मैसेज मिला था, you come and join the duties. That message was given to him on twenty eighth of May 2021 to join the, uh, duty at central government at North Block, New Delhi on Monday, that is 31st of May 2021. He did not join. That means a clear case of the insubordination.
अगर एक सबॉर्डिनेट ऑफिसर सीनियर ऑफिसर का कहना ना माने, उसको डिफाई कर दे, it's an offence, actionable action है वो under the civil services rules. इस जैसे जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट होता उसके लिए एक रूल्स बनाए हैं सेंटर ने, जिसके हिसाब से वो ऑपरेट करते हैं, उनका सारा काम चलता है। यहाँ पर ये क्लियर कट ऑफेंस था कि he did not obey the orders of the parent department, तो action is definitely action lies against him. उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनके ऊपर एक शोकाज नोटिस भी इशू कर दिया है। When a show cause notice has been issued to a person before retirement, in this case it is not necessary कि शोकाज नोटिस 31 को ही देना चाहिए था, क्योंकि ऑलरेडी उसको एक्सटेंशन 3 महीने की सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव कर रखी है। अगर वो उस दौरान से पहले अगर रेजिग्नेशन भी देता है, इस्तीफा भी देता है, that is subject to the acceptance approval by the central government. इस केस में मैंने सुना है कि Alapan Bandhopadhyay ने at the instigation of the CM उन्होंने इस्तीफा दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट की I want to get myself retired on thirty first and I don't want to get any extension, because CM had assured him कि आप यहाँ से रिटायरमेंट ले लीजिए, मैं आपको अपना सेक्रेटरी, अपना जो है एडवाइज़र बना के अपने साथ रखूँगी। परंतु उनको यह पता होना चाहिए being a very very senior IAS officer कि दैट जो उन्होंने एप्लीकेशन लगाया, रेजिग्नेशन लेटर लगाया इस्तीफे का, that is subject to approval. जब स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट ऑलरेडी 3 महीने एक्सटेंशन दे चुकी on the request of the CM, that extension can not be withdrawn unilaterally, और इसका जरूरी नहीं है कि उनका इस्तीफा स्वीकार हो। दूसरी बात, शोकाज नोटिस ऑलरेडी उनको इशू हो चुका है। Under the circumstances it is 100% sure that action, disciplinary action will be initiated against him. And second thing what I want to tell you, which is very very important over here, that the Mamata की जो भी लेटेस्ट ट्वीट में देखा उनकी आई, उन्होंने क्या कहा, ये जो है बहुत गलत हो रहा है, ब्यूरोक्रेसी को ख़त्म किया जा रहा है, ब्यूरोक्रेसी के सारे ऑफिसर्स को इकट्ठा होकर इसको लड़ना चाहिए, जो लड़ता है वो जीतता है, जो लड़ता नहीं वो हारता है। मैं हमेशा लड़ी हूँ और मैं जीती हूँ। इट आल्सो ए प्रोवोकेटिव जो स्टेटमेंट सीएम ने दी है, मैं ये चाहता हूँ कि किसी तरह से जो है west bengal तो उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेगी, because the West Bengal police under the CM, तो central government should take cognizance of it. The central government वहाँ पे गवर्नर हैं, government should give a report on the subject matter to the central government कि she is so much adamant, she is instigating, provoking the whole bureaucracy to stand up and against the central government, against their own appointing authority, against their parent department. That means she want to create a revolt among the bureaucracy. Bureaucracy जो हमारे देश को चला रही है पूरी पूरी, उसके अंदर रिवोल्ट लगा करके, एक रिवोल्ट पैदा करके ये क्या मैसेज देना चाहती है?
I am really surprise. तो मेरा ओवरऑल कहने का मतलब ये है, it is a very very serious issue and such officer should be punished, they should not be let go unpunished.
तो ये थे हमारे साथ वरिष्ठ वकील विंदलेश जी, जिनका साफ तौर पर ये कहना था कि जिस तरीके से अल्पन ने जो ये इस्तीफा दिया है वो असंवैधानिक है, जो गलत है, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन फिलहाल आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।